अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, कैसे हैं आप सब। आज हम आपके साथ शेयर करने वाले हैं Tahari की रेसिपी। ये जो Tahari है ये Gulbarga, Balapur और nanded के साइड की फेमस डिश है। तो बस अब हम आपके साथ उसकी ही रेसिपी शेयर करने वाले हैं। ये जो Tahari है वहाँ पे बेसिकली शादियों में बनी जाती है। तो जो शादियों में जैसी Tahari बनती है देग की Tahari, तो हम बस आपके साथ सेम वैसी ही रेसिपी शेयर करेंगे। आप ये वीडियो को एंड तक ज़रूर देखिएगा, ये Tahari ज़रूर बनाइएगा, इंशाल्लाह जो है आप बिल्कुल भी रिग्रेट नहीं करेंगे। आपको इसका टेस्ट ऐसा ही लगेगा जैसे कि आप शादी की Tahari खा रहे हैं। तो बस चलिए अब हम बढ़ते हैं रेसिपी की तरफ। यहाँ पे जो है हमने ले लिए है एक पैन जिसमें हमने डाले हैं ऑयल। ऑयल आपको थोड़ा सा ज़्यादा डालना है, ज़्यादा भी नहीं डालिएगा, नहीं तो जो आपकी Tahari है वो बहुत ज़्यादा ऑयली लगेंगी। बस यहाँ पे जो है हमने दो फूल लिए हैं, एक बड़ी इलायची लिए है, चार से पाँच लौंग लिए हैं, चार से पाँच हम यहाँ पे काली मिर्च डाल देंगे, चार से पाँच जो है हम यहाँ पे इलायची डाल देंगे, दो से तीन जो है हम यहाँ पे तेज़ पत्ते डाल देंगे, एक छोटा सा दालचीनी का टुकड़ा डाल देंगे। बस आपको इतने ही गरम मसाले डालना है। आप चाहे तो ये पॉइंट पे ज़ीरा वगैरह भी डाल सकते हैं। बस ये सारी चीज़ों को जो है आपको अच्छे से स्टर कर लेना है। दूसरी तरफ जो है हमने लिए है पाँच प्याज, जो मीडियम साइज़ की प्याज आती है वो, उसको हमने फाइनली चॉप कर लिए है। तो बस यहाँ पे अब हम वही डाल देंगे। अगर आप बड़ी प्याज यूज़ कर रहे हैं तो जो दो प्याज है वही इनफ है, लेकिन आप मीडियम टू स्मॉल साइज़ प्याज यूज़ कर रहे हैं तो आप है वो पाँच लीजिएगा। बस आपको जो है इसे पिंकिश होने देना है, ज़्यादा भी नहीं जलाइएगा, नहीं तो जो आपकी Tahari का टेस्ट है वो बिल्कुल भी अच्छा नहीं आएगा। तो बस हम जो है इसे मीडियम टू लो फ्लेम पे अच्छे से पिंकिश करेंगे। आपको जो है थोड़ी सी भी जल्दबाजी नहीं करनी है, एकदम आराम से बनाइए, इत्मीनान से बनाइए। तो बस यहाँ पे हमने मीडियम टू लो फ्लेम कर दिए है, जिसमें जो है हमारी प्याज ने पिंकिश होने के लिए कुछ कम से कम दस से बारह मिनट लगा दिए हैं। बस यहाँ पे जब हमारी प्याज थोड़ी सी पिंकिश हो गई तो ये पॉइंट पे जो है हम इसमें डाल देंगे थोड़े से कड़ी पत्ता। कड़ी पत्ता हमने पहले इसीलिए नहीं डाले हैं कि जब हम फिर प्याज को पिंकिश करते तो वो दौरान में जो है हमारे कड़ी पत्ता है वो जल सकते थे और उसका फ्लेवर बिल्कुल भी अच्छा नहीं आएगा। तो बस यहाँ पे हमने कड़ी पत्ता डाले हैं। कड़ी पत्ता डालने के बाद यहाँ पे हमने फ्रेश जिंजर गार्लिक पेस्ट डाले हैं। आप भी जो है एकदम फ्रेश ही पीस के डालिएगा, जो आपके पास स्टोर करके आप रखते हैं वो नहीं यूज़ करिएगा। फ्रेश जब आप डालते हैं तो उसकी बात ही कुछ अलग होती है और बहुत ज़्यादा मज़े की हमारी Tahari बनती है। तो बस यहाँ पे हमने जो है फ्रेश जिंजर गार्लिक पेस्ट को ग्राइंड करे हैं और वही डाले हैं। आपको पूरे प्रोसेस में जो है आपकी फ्लेम को मीडियम टू लो ही रखना है, हाई फ्लेम पे नहीं बनाइएगा। आप जितना इसे इत्मीनान से बनाएंगे आपकी जो Tahari है वो उतनी ही ज़्यादा टेस्टी और यमी बनेगी। बस यहाँ पे जो है हमने कुछ छः से सात टमाटर को फाइनली चॉप कर लिए हैं। आप भी जो है छोटा छोटा ही चॉप करिएगा, अगर आप बड़े पीसेस चॉप करते हैं तो भूनते वक्त हमें प्रॉब्लम होती है। तो बस यहाँ पर हमने वही डाले हैं। ये सारी चीज़ों को आप अच्छे से मिक्स कर लीजिएगा। अच्छा, जब आप मसाला भून रहे हैं तो आप जो है वो पॉइंट पर पानी नहीं डालेगा, आप जितना बिना पानी डाल के उसे भून सकते हैं आप उसे उतना भूनिएगा।
तो बस यहाँ पे हमने सारी चीज़ों को अच्छे से मिक्स कर लिए है। अब ये पॉइंट पे जो है हमने फ्रेश ग्रीन चिली का पेस्ट जो आता है उसे ग्राइंड कर रहे हैं। Tahari जब आप बना रहे हैं तो आप सारी चीज़ें फ्रेश लीजिए। बस ग्रीन चिली पेस्ट के बाद जो है हम यहाँ पे डाल देंगे two tablespoon red chilli powder. जो ग्रीन चिली का पेस्ट था वो हमने वन एंड हाफ टेबल स्पून डाले हैं। यहाँ पे जो है हमने वन टेबल स्पून सॉल्ट डाले हैं, वन टेबल स्पून हल्दी पाउडर डाले हैं। यहाँ पे हम डाल देंगे गरम मसाला पाउडर। तो गरम मसाला पाउडर की जो क्वांटिटी है वो टू टेबल स्पून है। बस सबसे एंड में जो है हम यहाँ पे डाल देंगे धनिया पाउडर। धनिया पाउडर जो है आपको ज़्यादा डालना है, तो धनिया पाउडर जो है हम डाल देंगे फोर टेबल स्पून। सो बेसिकली हमने आपको सारी चीज़ों के मेजरमेंट्स बताए हैं और ये जो हम Tahari बना रहे हैं वो जो है कुछ तीन ग्लास के अंदाज़ में बना रहे हैं। तो बस ये जो सारे मेजरमेंट्स हैं ये तीन ग्लास की Tahari के लिए है। तो बस यहाँ पे आपको सारी चीज़ों को बहुत ही अच्छे से एक स्टर दे देना है, एक मिक्स दे देना है। ये पॉइंट पे जो है आप इसमें पानी वगैरह कुछ भी नहीं मिलाएंगे। आप इसे जितना बिना पानी के भून सकते हैं आप उसे उतना भूनेंगे। आप इसे जो है लो फ्लेम पे छोड़ दीजिए ताकि जो आपके टमाटर है वो बहुत ही अच्छे से सॉफ्ट हो जाए। कुछ भी आप इसके ऊपर ढक दीजिए, फ्लेम को जो है मीडियम टू लो कर दीजिए, बेसिकली लो ही कर दीजिए ताकि जो आपके टमाटर है वो बहुत ही अच्छे से सॉफ्ट हो जाए और जो आपका ऑयल है वो बहुत ही अच्छे से ऊपर आना चाहिए। तो बस यहाँ पे आप चेक कर सकते हैं जो हमारे टमाटर है वो थोड़े से सॉफ्ट हुए हैं, लेकिन इसका और सॉफ्ट होना बाकी है। तो बस अब हम इसे बहुत ही अच्छे से भून लेंगे और उसके बाद जो है हम इसमें मटन डालेंगे। तो मटन जो है हमने पहले से बॉईल करके रखे थे। मटन में हमने हल्दी पाउडर, सॉल्ट और जिंजर गार्लिक पेस्ट लगा के उसे हमने बहुत ही अच्छे से विसल ले लिए है ताकि वो सॉफ्ट हो जाए। लेकिन आपको जो है कम्प्लीटली सॉफ्ट नहीं करने हैं क्योंकि हम मसाला भूनते वक्त भी मटन द मटन को अच्छे से भूनेंगे और जब हम पानी वगैरह डालते हैं, पानी को बॉईल आता है तो उसमें भी जो है हमारा मटन सॉफ्ट होता है। तो ऐसा ना हो कि जो आपका मटन है वो पूरा ही घुल जाए। तो जब आप मटन को बॉईल कर रहे हैं या विसल ले रहे हैं तो आप जो है उसे कुछ नाइन्टी परसेंट ही cook करिएगा, एटी फाइव टू नाइन्टी परसेंट, उसके बाद ही आप इसमें डालिएगा। बस यहाँ पे जो है हम सबसे एंड में इसे करेंगे कोतमीर से गार्निश। जब आपका मसाला बहुत ही अच्छे से भून जाए, जो आपके टमाटर है बहुत ही अच्छे से सॉफ्ट हो जाए, तो बस वो पॉइंट पे जो है हम बहुत सारा इसमें कोतमीर डाल देंगे और ये सारी चीज़ों को जो है आपको बहुत ही अच्छे से एक मिक्स दे देना है। इसे आप अच्छे से और भूनिए फॉर फोर टू फाइव मिनट्स के। जो भी थोड़ा सा बचा हुआ पानी है वो अच्छे से सूख जाना चाहिए और हमारा मसाला एकदम ड्राई हो जाना चाहिए। तो बस जब फोर टू फाइव मिनट्स आप इसे अच्छे से भून लेंगे मीडियम टू लो फ्लेम पे, तो वो पॉइंट पे जो है आप इसमें आपका बॉईल किया हुआ मटन डाल सकते हैं। तो बस मटन डालने के बाद जो है आप इसे और वन टू टू मिनट्स अच्छे से भूनिए और फिर चलिए अब हम आपको आगे की रेसिपी बताते हैं।
यहाँ पे जो है हमारा मसाला बहुत ही अच्छे से भून चुका है। तो अब हम ये मसाले को करते हैं पतीले में शिफ्ट, क्योंकि ये जो पैन है ये छोटा सा है और इसमें जो है हमारी Tahari नहीं बनेगी तीन ग्लास की। तो बस जो सारा मसाला था हमने एक बड़े पतीले में शिफ्ट करे हैं। उसके बाद जो है हम इसमें डालेंगे पानी, राइस और जो हम दाल यूज़ करेंगे उसके हिसाब से जो है हम इसमें पानी डालेंगे। तो बस अब हम आपको वही बताते हैं। उससे पहले जो है हम जो Tahari बना रहे हैं वो हम राइस की और अक्खा मसूर जो आता है हम उसकी बना रहे हैं। बेसिकली जो ब्लैक कलर की दाल होती है हम उसकी ये Tahari बना रहे हैं। तो वो जो है जल्दी से सॉफ्ट नहीं होती है, तो जब जब तक कि जो है आप मसाला भून रहे हैं तो तब तक के जो है आप उसे भिगा के रख दीजिए ताकि जो आपकी अक्खा मसूर की दाल है वो थोड़ी सी सॉफ्ट हो जाए। आप पंद्रह मिनट भी भिगा देंगे तो इनफ है। तो बस यहाँ पर जो है हमने मसाला डाल दिए है। मसाला डालने के बाद हम इसमें डालेंगे पानी। पानी जो हम डालेंगे वो राइस के अंदाज़ से डालेंगे। तो बस अब हम आपको वही अंदाज़ बताते हैं। कभी आप आ, कोई भी कप वगैरह यूज़ कर रहे हैं या कटोरी यूज़ कर रहे हैं या ग्लास यूज़ कर रहे हैं, एनीथिंग आप कुछ भी यूज़ कर रहे हैं तो हम आपको उसके हिसाब से ही बताएंगे। अगर आप तीन ग्लास राइस यूज़ कर रहे हैं तो उसके बदले जो है आप सिक्स ग्लास जो है पानी डालिए। सेम ग्लास के ही मेजरमेंट से आप डालेंगे तो इससे क्या होगा, जो आपकी राइस है वो परफेक्टली cook हो जाएगी। तो आप कोई भी चीज़ का मेजरमेंट ले सकते हैं, तो बस उसके हिसाब से ही आप पानी डालिएगा। पानी डालने के बाद जो है हम इसमें डाल देंगे दो नींबू का रस। इसकी वजह से आपकी राइस बहुत ज़्यादा खुली खुली बनेगी और आपकी Tahari में भी बहुत ज़्यादा अच्छा एक खट्टा सा फ्लेवर आएगा, वो भी बहुत ज़्यादा यमी लगता है। बस हमने जो अक्खा मसूर की दाल को भिगा के रखे थे तो ये पॉइंट पे जो है हम इसमें वही डाल देंगे। ये सारी चीज़ों को आपको एक अच्छा सा स्टर दे देना है। यहाँ पे जो है हम फिर से बहुत सारा कोतमीर डालेंगे। सो बेसिकली जब आप Tahari बना रहे हैं तो बहुत सारा कोतमीर डालिएगा, उससे बहुत ही अच्छा टेस्ट आता है हमारी Tahari में। कोतमीर डालने के बाद जो है हम इसमें डालेंगे हैंडफुल ऑफ पुदीना। पुदीने से भी बहुत ज़्यादा अच्छा फ्लेवर आता है हमारी Tahari में। बस आप मेक श्योर करिए कि जो आप पुदीना बाज़ार से ला रहे हैं वो कड़वा नहीं होना चाहिए, क्योंकि अगर आपका पुदीना कड़वा रहेगा तो आपकी जो पूरी Tahari है उसका पूरा टेस्ट ख़राब हो जाएगा और आपकी Tahari पूरी कड़वी हो जाएगी। तो बस ये पॉइंट पे जो है हमने कुछ हरी मिर्ची डाले हैं अक्खी, और जो नींबू आता है उसके हमने फोर पीसेस करके वो भी डाल दिए हैं। हम हमने नींबू का जो है वो लिक्विड भी डाले हैं, यानी कि उसका रस भी डाले हैं, और यहाँ पे जो है हमने अक्खे नींबू के भी चार पीसेस करके डाल दिए हैं। ये सारी चीज़ों को आपको अच्छे से स्टर कर लेना है और जब तक कि उसको एक बॉईल नहीं आ जाता आपको जो है अक्खा मसूर तब तक उसे पकाना है। एक बॉईल जब आ गया तो बस यहाँ पे जो है हमने राइस डाल दिए हैं। तो बेसिकली जो राइस और दाल की जो रेशियो है और क्वांटिटी है तो वो अब हम आपको बता देते हैं। तो जो हमारी राइस है वो है दो ग्लास और जो हमारी अक्खा मसूर की दाल है वो है एक ग्लास। अब आप कोई भी ग्लास के मेजरमेंट से, कटोरी के मेजरमेंट से आप इसे बना सकते हैं। हम आपको फिर से एक बार बता देते हैं, राइस जो है वो हमने दो ग्लास लिए है, अक्खा मसूर की जो दाल है वो हमने एक ग्लास लिए है और पूरे प्रोसेस के लिए जो हमने पानी यूज़ करे हैं वो है सिक्स ग्लास। तो बस आप भी जो है ये रेशियो ले सकते हैं। आपको जो है आप जितना भी राइस और दाल यूज़ कर रहे हैं उसका डबल जो है आप पानी यूज़ करिएगा। बस अब पानी डालने के बाद जो है, राइस डालने के बाद जो है हम इसमें डालेंगे सॉल्ट, ताकि हमारी जो Tahari का टेस्ट है वो बहुत ही अच्छे से बैलेंस हो जाए। तो जो हमने सॉल्ट डाले हैं हमने वो भी राइस के हिसाब से डाले हैं। हमने ती दो ग्लास राइस और एक ग्लास दाल लिए थे, तो बस वही हिसाब से हमने इसमें और थ्री टेबल स्पून सॉल्ट डाले हैं। उसके बाद जो है हमने इसमें और धनिया पाउडर डाले हैं, तो जो धनिया पाउडर की क्वांटिटी है वो है थ्री टेबल स्पून। और बस यहाँ पे जो है हमने थोड़ा सा फूड कलर डाले हैं जो ऑरेंज कलर का आता है वो। तो धनिया पाउडर जो है आप पानी डालने के बाद धनिया पाउडर डालना बिल्कुल भी नहीं भूलिएगा। ये जो है Tahari का एकदम गेम चेंजर है, इससे बहुत ज़्यादा जो हमारी Tahari का फ्लेवर है वो बहुत ज़्यादा अच्छा आ जाता है। तो बस अब हम जो है इसे पकाएंगे अच्छे से फॉर टेन मिनट्स और आप जो है इसे दम पे भी रख सकते हैं, आपके हिसाब से आपकी राइस कैसे पकती है आप उस हिसाब से उसे पकाइए। और बस यहाँ पे जो है हमारी शादियों वाली Tahari बन के रेडी हो जाती है। आप यकीन मानिए बहुत ज़्यादा यमी बनी थी, बहुत टेस्टी बनी थी, ऐसा लग रहा था जैसे शादियों वाली Tahari खा रहे हैं। तो बस आप भी एक बार बना कर ज़रूर ट्राई करिएगा, हमें कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा आपको ये Tahari की रेसिपी कैसी लगी थी। एक बार ज़रूर ट्राई करिएगा, इंशाल्लाह आप रिग्रेट नहीं करेंगे। और हमें कमेंट सेक्शन में भी ज़रूर बताइएगा आपको ये रेसिपी कैसी लगी थी। तो बस यहाँ पे जो है आप चेक कर सकते हैं हमारी Gulbarga, nanded और balapur स्टाइल Tahari जो है वो बहुत ही अच्छे से बन के रेडी हो जाती है। एक बार बनाकर ज़रूर ट्राई करिएगा, कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा। तो बस यही थी आज की एक छोटी सी रेसिपी, छोटी सी वीडियो। अगर आपको हमारी रेसिपी और वीडियो पसंद आई हो तो प्लीज़ सपोर्ट करें, शेयर करें, लाइक करें, सब्सक्राइब करें और एक बार जो है शादियों वाली Tahari बनाकर ज़रूर ट्राई करें। हमें कमेंट सेक्शन में भी बताइएगा आपको ये रेसिपी कैसी लगी थी। दुआओं में याद रखिएगा। आप हमारे नेक्स्ट वीडियो में क्या देखना पसंद करते हैं हमें कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा। Hope you like the video. दुआओं में याद रखिएगा। जज़ाकल्लाह। अच्छा, हमने Tahari के साथ जो है ये मटन को भी भुने थे हरी मिर्ची में, तो कभी आपको इसकी रेसिपी चाहिए तो हमें कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा, इंशाल्लाह आपके साथ इसकी भी रेसिपी शेयर करेंगे। कभी आपको भुने हुए गोश्त और कलेजी की रेसिपी चाहिए तो वो हमारे चैनल पे अपलोडेड है, हम यहाँ पे आपको ऊपर लिंक शेयर कर देंगे। Hope you like the video. दुआओं में याद रखिएगा। जज़ाकल्लाह।